हेलो दोस्तों, S.R. academy में आपका स्वागत है। हम मानव श्वसन तंत्र के बारे में बात कर रहे थे। इससे पिछली वीडियो में मैंने आपको श्वसन की परिभाषा, जीवों में कौन-कौन से श्वसन अंग पाए जाते हैं तथा वायवीय अवायवीय श्वसन के बारे में बताया था। आज मैं आपको मानव श्वसन तंत्र के विभिन्न अंग जो श्वसन में सहायक हैं, जैसे नासिका, ग्रसनी, कंठ, श्वासनली और फेफड़ों के बारे में बताऊंगा। इनके जो महत्वपूर्ण तथ्य हैं उनसे मैं आपको अवगत कराऊंगा। दोस्तों, मैं आपको आपके लक्ष्य, आपके गोल या आपके ख्वाबों तक पहुंचाने में आपकी एक छोटी सी मदद करना चाहता हूं, परंतु मुझे वह मदद साकार होते हुए, सफल होते हुए नजर नहीं आ रही है, क्योंकि मेरी वीडियो पर व्यू तो मिल रहे हैं परंतु उतने लाइक नहीं मिल रहे। अगर आप मेरी वीडियो को पसंद करते हैं तो उसे लाइक कीजिए। मुझे आपके सुझाव कमेंट के माध्यम से मिल रहे हैं, जिनमें पढ़कर काफ़ी प्रसन्नता मिलती है, परंतु जब मेरी वीडियो को आप लाइक करोगे तो मेरा उत्साह बढ़ेगा, मेरा जोश बढ़ेगा। इसलिए अगर मेरी वीडियो को आप पसंद करते हैं तो आप मेरी वीडियो को लाइक अवश्य कीजिए। हम बात करते हैं मानव श्वसन तंत्र के बारे में। तो मानव श्वसन तंत्र के दो भाग होते हैं। मानव श्वसन तंत्र दो भागों का बना हुआ होता है। फर्स्ट है श्वसन मार्ग, जिसे रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट या कंडक्टिंग डक्ट भी कहा जाता है। रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट या श्वसन मार्ग क्या है? श्वसन मार्ग में केवल वायु, वायु को केवल एक नली या एक माध्यम प्रदान करता है, यानी इसमें गैसों का एक्सचेंज नहीं होता, गैसों का आदान प्रदान नहीं होता, केवल वायु स्वतंत्रता पूर्वक आ जा सकती है, यानी परिवहन कर सकती है। दूसरे होते हैं फेफड़े, Lungs या एक्सचेंज जोन। इनमें गैसों का विनिमय होता है। फेफड़ों में जो श्वसन के प्रमुख अंग होते हैं, मानव में श्वसन के प्रमुख अंग फेफड़े होते हैं, इन्हीं फेफड़ों में गैसों का एक्सचेंज होता है, यानी गैसीय विनिमय, गैसों का आदान प्रदान, गैसीय विनिमय कहाँ होता है? फेफड़ों में होता है। अब हम सबसे पहले बात करते हैं श्वसन मार्ग के बारे में। तो श्वसन गैस जो वायु है वो कहाँ से प्रवेश करती है शरीर में? तो फर्स्ट आता है नासिका या नासा मार्ग। नासिका या नासा मार्ग, नाक है जो हमारे चेहरे पर उपस्थित होती है, ठीक है। दो नासा छिद्रों, चेहरे पर दो नासा छिद्रों की उपस्थिति द्विनासीय अवस्था, डाई राइनस स्टेज कहलाती है। क्या कहलाती है? डाई राइनस स्टेज या द्विनासीय अवस्था कहलाती है। तो हमें द्विनासीय अवस्था यानी मानव में, मानव की बात की जाए तो मानव में जो नासा छिद्रों की उपस्थिति है वह कैसी है? द्विनासीय अवस्था है। जैसे आपको डायग्राम में दे रखा है, आपको नाक नोज, नोज दर्शा रखी है जिसमें नासा छिद्र चेहरे में आगे की ओर स्थित है। ये गोल व अंडाकार होते हैं जिससे वायु शरीर में प्रवेश करती है, वायु श्वासनाल या शरीर में प्रवेश करती है। कहां से? नासा छिद्र से। ठीक है, अगर नासा छिद्र की बात की जाए तो नासा छिद्र में एक बीच में सेप्टा, दोनों नासा छिद्र होते हैं उनके बीच में एक सेप्टा पाया जाता है। ठीक है, ये सेप्टा होता है वो हाइलिन, हाइलिन कार्टिलेज, हाइलिन उपास्थि से निर्मित होता है, जो नासा कक्ष, जो नासा कक्ष होते हैं, नासा गुहा होती है, उसे दो भागों में, दो कक्षों में डिवाइड करता है, जिन्हें नासिका बेसम या नासिका कक्ष कहते हैं। ये नासिका कक्ष या नासि-, नासिका बेसम होते हैं, उन्हें कौन डिवाइड करता है? नेजल सेप्टा, नेजल सेप्टम या नासिका पट, नेजल सेप्टम या नासिका पट। ठीक है, नासिका गुहा को दो कक्षों में डिवाइड कर देता है, जिन्हें नासिका बेसम कहते हैं। अगर नासिका बेसम की बात की जाए तो नासिका बेसम में तीन क्षेत्र होते हैं, प्रगान, श्वसन मार्ग और ग्रहण मार्ग। यानी प्रत्येक कक्ष में तीन क्षेत्र होते हैं, इधर तीन होंगे, इधर तीन होंगे। ठीक है, तो एक की बात की जाए तो प्रगान, श्वसन मार्ग और ग्रहण मार्ग। अगर प्रगान की बात की जाए तो प्रगान में जो नासिका गुहा में आगे की ओर स्थित होता है, अग्रभाग पर स्थित होता है नासिका गुहा में। प्रगान में रोमिल त्वचा होती है, वो रोमिल होती है, उसमें रोम पाए जाते हैं। साथ ही सिवेसियस ग्रंथियां पाई जाती हैं जो तेल जैसा स्राव स्रावित करती हैं। जो रोम होते हैं किसमें? प्रगान में, वो फिल्टर का कार्य करते हैं, वायु को छानने का कार्य करते हैं। तो प्रगान का कार्य क्या हुआ? वायु को छानना। अगर श्वसन मार्ग की बात की जाए, श्वसन मार्ग नासा गुहा का मध्य भाग होता है तथा वातानुकूलित वायु को ठंडा करना, यानी शरीर के अनुसार वायु को शरीर के अनुसार शरीर के टेम्परेचर पर लाने का कार्य करता है। कौन करता है? श्वसन मार्ग। कैसे? अगर वायु ठंडी है, हम सर्दी आती है, सर्दी में ठंड पड़ती है तो ठंडी वायु को ग्रहण करते हैं, तो उस ठंडी वायु को गर्म करने का कार्य कौन करता है? श्वसन मार्ग करता है। तथा गर्मियों की बात की जाए तो गर्मियों में गर्म वायु लेते हैं, तो गर्म वायु को शरीर के टेम्परेचर पर लाने का, गर्म वायु को शरीर पर टेम्परेचर पर लाने का कार्य कौन करता है? ये श्वसन मार्ग ही करता है। क्यों? अगर अधिक ठंडी वायु लेंगे तो फेफड़े ठंडे हो जाएंगे, ठंड लगने का खतरा बढ़ जाएगा। अगर अधिक गर्म वायु, अधिक गर्म वायु श्वसन में लेंगे, श्वास में लेंगे तो फेफड़ों में छाले पड़ जाएंगे। ठीक है, गर्म वायु लेते हैं तो शरीर पर लू पड़ जाती है, शरीर जल जाता है, तो फेफड़ों में क्या होगा? फेफड़ों तो बहुत ही मुलायम अंग है, कोमल अंग है, तो इसलिए श्वसन मार्ग है जो वायु को सही टेम्परेचर पर यानी वातानुकूलित करता है। कौन करता है? श्वसन मार्ग। उसके बाद आता है घ्राण मार्ग। नाक के ऊपर भाग पर घ्राण मार्ग स्थित होता है। घ्राण मार्ग के ऊपर एक उपकला पाई जाती है, ठीक है, एक उपकला पाई जाती है जिसे बोला जाता है सिनेडियन कला, सिनेडियन मेम्ब्रेन, सिनेडियन कला। ये स्नेडियन कला होती है जो घ्राण सूंघने का कार्य करती है। हमें खुशबू कैसी है, खुशबू आ रही है या बदबू आ रही है, उसका पता कौन सी कला से लगता है? स्नेडियन कला, जो कहाँ स्थित होती है? घ्राण मार्ग में स्थित होती है। ठीक है, तो इसका कार्य क्या हुआ? सूंघने का, यानी जो हम गैस ले रहे हैं जिससे बदबू आ रही है या खुशबू आ रही है, उसका पता हमने कहाँ से चलता है? घ्राण मार्ग से पता चलता है। अगर नासा छिद्रों की बात की जाए तो नासा छिद्र केवल ऑक्सीजन और CO2 को बाहर आने जाने देते हैं, केवल ऑक्सीजन का परिवहन करते हैं। नासा छिद्र में किसी प्रकार कोई नहीं होता, केवल वायु में शरीर को प्रवेश कराते हैं तो शरीर से बाहर निकालते हैं। वो कौन करते हैं? नासा छिद्र करते हैं। आपको नासिका विषम के बारे में बता दिया। अब बात करते हैं ग्रसनी। जो घ्राण मार्ग है या नासिका मार्ग है, नासिका मार्ग ग्रहणी में ग्रसनी में जाकर खुलता है। ठीक है, ग्रसनी तीन भाग होते हैं ग्रसनी के, नासा ग्रसनी, नेजोफेरिंग्स, मुख ग्रसनी, ओरोफेरिंग्स, कंठ ग्रसनी, लेरिंजोफेरिंग्स। इन तीनों को ये नाम दिया जाता है। ग्रसनी होती है वह श्वसन व आहार नाल का, श्वसन व आहार नाल का उभयनिष्ठ या क्रॉस पथ है। श्वसन या आहार नाल का उभयनिष्ठ या क्रॉस पथ है, या ऐसा कहा जा सकता है कि ग्रसनी में वायु और भोजन या भोजन में वायु मिश्रित होती है या वायु भोजन आपस में मिश्रित होते हैं। कहाँ मिश्रित होते हैं? अगर शरीर की बात की जाए तो शरीर में वायु और भोजन कहाँ मिश्रित होते हैं? ग्रसनी में मिश्रित होते हैं। अब हम कंठ ग्रसनी की बात करते हैं, जो ग्रसनी का अंतिम भाग है, कंठ ग्रसनी, कंठ ग्रसनी जिसे लैरिंजोफेरिंग्स भी कहा जाता है। कंठ ग्रसनी एक जो अंतिम सिरा है वो किसमें खुलता है? एक दरारनुमा छिद्र होता है, ठीक है, जिसे बोलते हैं ग्लूट या ग्लूट। एक होता है निगल द्वार, जो ग्रासनाल का छिद्र होता है, निगल द्वार, ठीक है, इसको एक बार इरेज कर देते हैं। एक होता है निगल द्वार, दूसरा होता है घाटी द्वार, घाटी द्वार या घाटी ढक्कन। घाटी द्वार जिसे ग्लूट, ग्लोटिस, निगल द्वार ग्लूट कहा जाता है, ठीक है। घाटी द्वार ये कंठ ग्रसनी है, जो नेजोफेरिंग्स है वो घाटी द्वार में जाकर खुलती है। घाटी द्वार की बात की जाए तो घाटी द्वार के ऊपर इस एक ऐसे होते हैं दोनों, इसके ऊपर एक उपास्थि में, चपटी उपास्थि में ढक्कन पाया जाता है जिसे एपिग्लोटिस कहा जाता है। क्या कहा जाता है? एपिग्लोटिस।
ये जो एपिग्लोटिस है, भोजन निगलते समय, जो भोजन हम निगलते हैं उस समय किसको श्वास नाल होता है, ट्रेकिया होती है, उसको बंद कर देता है, जिससे भोजन के कण किसमें श्वास नली में प्रवेश ना कर सकें। ये किसका काम होता है? घाटी द्वार यानी एपिग्लोटिस का कार्य होता है। किसको बंद करना? ग्लोटिस या घाटी द्वार को बंद करने का कार्य है। ठीक है, कंठ ग्रसनी किसमें खुलती है? कंठ में, जिसे वाक्यंत्र या कंठ भी कहा जाता है। इसे Larynx बोला जाता है या साउंड बॉक्स, वॉइस बॉक्स भी कहा जाता है। वाक्यंत्र या कंठ, जिसका दूसरा नाम इंग्लिश में बात की जाए तो Larynx या वॉइस बॉक्स, साउंड बॉक्स, ध्वनि पीठिका, यानी जो ध्वनि उत्पन्न करने का कार्य कौन करता है? कंठ करता है। ध्वनि उत्पन्न करने का कार्य कंठ करता है। जो वाक्यंत्र कंठ होता है यह खोखले उपास्थि में बॉक्स के समान संरचना है। खोखले उपास्थि में यानी उपास्थि से निर्मित बॉक्स होता है। कौन? कंठ। ये चार उपास्थि होती है इसमें, कौन कौन सी होती है? फर्स्ट है क्रिकॉइड, जिसकी संख्या एक होती है। थायराइड संख्या में एक होती है। एरिटेनॉइड संख्या में दो होती है और सेंटोरिनी संख्या में दो होती है। ये छह उपास्थि मिलकर एक प्रकार के चार उपास्थि होती है अलग, और इनकी संख्या की बात की जाए तो टोटल कितनी हो गई? छह उपास्थि हो गई। ये छह उपास्थि मिलकर कंठ का निर्माण करती हैं। जो थायराइड उपास्थि है वो अधर सतह पर उभार पाया जाता है, जिसे एडम्स एप्पल बोला जाता है, जिसे एडम एप्पल बोला जाता है। वो कौन सी उपास्थि से निर्मित होता है? थायराइड उपास्थि से निर्मित होता है। अब बताते हैं आपको वाक्यंत्र जो कंठ है उसके सामने की ओर, सामने की ओर सपाट उभार होता है, जैसे यहाँ गले पे होता है। ठीक है, कहां पर? पुरुषों में। ठीक है, जिसे टैटुआ, जिसे टैटुआ कहा जाता है अपनी लैंग्वेज में, एडम्स एप्पल या पॉम्स एडमी भी कहा जाता है। ठीक है, टैटुआ, एडम्स एप्पल या पॉम्स एडमी भी कहा जाता है। ठीक है, ये कौन सी उपास्थि से निर्मित होता है? थायराइड उपास्थि से निर्मित होता है। ठीक है, एडम्स एप्पल थायराइड उपास्थि से बना हुआ होता है। अगर एडम्स एप्पल की बात की जाए तो एडम्स एप्पल स्त्रियों में पुरुषों की तुलना में कम विकसित होता है। किशोर अवस्था की बात की जाए तो किशोर अवस्था में ये एडम्स एप्पल लड़के व लड़कियां, टैटुआ होता है वो लड़के या लड़कियों में समान विकसित होता है, मतलब इतना उभार नहीं होता। परंतु यौवन अवस्था यानी 25 साल की उम्र में वयस्क की बात की जाए तो पुरुषों में महिलाओं की तुलना में अधिक विकसित होता है, पुरुषों में महिलाओं की तुलना में अधिक विकसित होता है। इसी के कारण पुरुषों की आवाज भारी होती है। किसी कारण होती है? टैटुआ या एडम्स एप्पल के कारण पुरुषों की आवाज भारी होती है। अगर पक्षियों की बात की जाए तो पक्षियों में जो स्वर तंत्र होता है, पक्षियों में स्वर यंत्र या वॉइस बॉक्स को, साउंड बॉक्स को क्या नाम दिया जाता है? सीरिंग्स नाम दिया जाता है। ठीक है, मानव की बात की जाए तो मानव को कंठ या Larynx कहा जाता है। अगर पक्षियों की बात की जाए तो पक्षियों में Larynx अनुपस्थित होता है। कौन सा पाया जाता है? सीरिंग्स पाया जाता है। स्वर तंत्र में स्वर पट्टियां वोकल कॉर्ड पाए जाते हैं। स्वर यंत्र में स्वर पट्टियां वोकल कॉर्ड पाए जाते हैं जो ध्वनि उत्पादन का कार्य करते हैं, यानी ध्वनि को उत्पन्न करते हैं। ठीक है, मेन कार्य कंठ का क्या होता है? ध्वनि को उत्पन्न करने का ही होता है।
ठीक है, ये श्वास का तो मार्ग है ही है, साथ में ध्वनि भी उत्पन्न करता है। कौन करता है? कंठ। स्वर पट्टियां ये दो जोड़ी, दो जोड़ी नहीं एक जोड़ी, यानी दो, दो वाक्तंतु पाए जाते हैं स्वर पट्टियों में। बाहरी जोड़ा होता है, दो जोड़ी वाक्तंतु पाए जाते हैं, ठीक है, दो ही हैं। स्वर पट्टियां दो जोड़ी वाक्तंतु पाए जाते हैं, किसमें? वाक्यंत्र कंठ में। बाहरी जोड़ा होता है वो मिथ्या स्वर तंतु, फाल्स वोकल कॉर्ड कहलाता है। मिथ्या स्वर तंतु फाल्स वोकल कॉर्ड कहलाता है। ये मिथ्या स्वर तंतु होते हैं वो मोटे, लचीले व गुलाबी रंग के होते हैं, ठीक है। इन तंतुओं में किसी भी प्रकार का कोई कंपन नहीं होता। दूसरी बात की जाए तो अंदर वाला जोड़ा होता है, अंदर की ओर होता है, किसमें? कंठ में। बस सत्य या वास्तविक स्वर तंतु कहलाते हैं, सत्य या वास्तविक स्वर तंतु कहलाते हैं, जिन्हें ट्रू वोकल कॉर्ड भी कहा जाता है। जो ट्रू वोकल कॉर्ड है, ट्रू वोकल कॉर्ड है, ये सफेद झिल्लीनुमा व लचीली संरचना होती है। जब हम श्वास लेते हैं, श्वास ली, जब हम श्वास को बाहर छोड़ते हैं, श्वास को बाहर छोड़ते हैं तो श्वास या वायु इन स्वच्छ सत्य स्वर तंतु, वास्तविक स्वर तंतु से टकराती है तथा इनमें ध्वनि कंपन उत्पन्न होते हैं। वह ध्वनि कंपन जब मिथ्या स्वर तंतु जिनमें किसी प्रकार का कोई कंपन नहीं होता, इनकी जो गुहा निर्मित होती है, इनसे जो दरार निर्मित होती है, उस दरार, वो मिथ्या स्वर तंतु, मिथ्या स्वर तंतु की दरार है, वो केवल ध्वनि अनुनादक का कार्य करती है, ध्वनि की तीव्रता बढ़ाती है, ठीक है। सत्य स्वर तंतु ध्वनि उत्पन्न करता है, ध्वनि कंपन उत्पन्न होता है, जबकि मिथ्या स्वर तंतु ध्वनि अनुनादक के रूप में कार्य करते हैं, ठीक है। अगर गूंगे व्यक्ति की बात की जाए तो गूंगे व्यक्ति में आवाज तो उत्पन्न होती है, यानी साउंड, साउंड की बात की जाए तो गूंगे व्यक्ति में साउंड ध्वनि तो उत्पन्न होती है, परंतु जो ध्वनि को, ध्वनि को भाषा में, स्पीच में परिवर्तित करने का कार्य है, ध्वनि को भाषा में, ध्वनि को भाषा में परिवर्तित करने का कार्य कौन करती है? जीभ करती है। और जीभ का नियंत्रण जीभ और होठ करते हैं। ध्वनि को भाषा में रूपांतरित करने के कार्य जीभ व होठ करते हैं, जिसमें मुख्य भागीदारी जीभ की होती है। और जीभ का नियंत्रण मस्तिष्क का, मस्तिष्क या दिमाग का वाणी केंद्र, भाषा केंद्र करता है। गूंगे व्यक्ति की बात की जाए तो गूंगे व्यक्ति में साउंड तो उत्पन्न होती है, परंतु भाषा, जो भाषा को जो केंद्र होता है, जो मस्तिष्क में स्थित होता है, वाणी केंद्र होता है जो मस्तिष्क में स्थित होता है, वह अल्प विकसित होता है या विकसित नहीं होता। इसलिए जीभ उस साउंड को भाषा में परिवर्तित नहीं कर पाती, यानी वो स्पीचलेस होते हैं, स्पीचलेस, भाषा बोल नहीं पाते, परंतु साउंड तो उत्पन्न कर सकते हैं, ठीक है। अगर बात की जाए एक चीज रह गई थी मेरी, नासिका या नासा मार्ग में रह गई थी। तो नासिका नासा मार्ग है वो वायु को वातानुकूलित करती है, ठंडा करती है, ये तो हम बात कर चुके हैं। साथ ही ये वायु को कीटाणुनाशक यानी वायु को फिल्ट्रेट करती है, छानती है, वायु को जो कीटाणु उपस्थित है उनको भी नष्ट करती है। कैसे करती है कि जो घ्राण मार्ग था जिसमें सिनेरियन कला पाई जाती है, सिनेरियन कला का में कला में चषक कोशिका पाई जाती है जो म्यूकस का स्रावित करती है, म्यूकस म्यूकस या श्लेष्मा का स्रावन करती है। उस श्लेष्मा में बैक्टीरिया, हानिकारक कीटाणु, जीवाणु चिपक जाते हैं, ठीक है, जो किसमें प्रवेश नहीं कर पाते, श्वास नली में प्रवेश नहीं कर पाते, ठीक है। इस प्रकार जो नासा मार्ग है या नासिका है वो छानने का कार्य करती है, फिल्टर का कार्य करती है, सूंघने का कार्य करती है, साथ ही कीटाणुनाशक यानी कीटाणु को पृथक करने का वह कार्य करती है। इसलिए कभी-कभी डॉक्टर ने देखा होगा कि डॉक्टर ने सलाह दी होगी कि आपको मुख के बजाय नाक से अधिक सांस लेनी चाहिए। क्यों लेनी चाहिए? क्योंकि वायु को ठंडा करना, वायु को कीटाणु रहित करना, वो कार्य कौन करती है? नाक करती है, ठीक है। अब हम अंदर वाले जोड़े सत्य स्वर तंतु के बारे में बात कर चुके हैं, गूंगे व्यक्ति के बारे में बात कर चुके हैं। अब सत्य स्वर तंतु की बात की जाए तो पुरुषों में ये महिलाओं की तुलना में अधिक विकसित होते हैं। महिलाओं में तंतु जो सत्य स्वर तंतु होते हैं वो छोटे होते हैं, ठीक है, जबकि पुरुषों में ये बड़े होते हैं। उसके बाद बात की जाए श्वास नली, श्वास नली या श्वसनी जो कंठ है, कंठ है जो ग्लूट या घाटी द्वार किसमें खुलता है? श्वास नली में खुलता है, ठीक है, जैसे ट्रेकिया भी कहा जाता है या ब्रोंकाई। तो ट्रेकिया बात करें तो ट्रेकिया 10 से 12 सेंटीमीटर लंबी, 10 से 12 सेंटीमीटर लंबी पर 2.5 सेंटीमीटर चौड़ी नलिका होती है, ठीक है, जो ग्रासनाल, ग्रासनाल के साथ स्थित होती है, साथ ही इसकी अधर सतह की ओर, किसकी ओर? अधर सतह, बाहर की ओर, ठीक है, अधर सतह की ओर स्थित होती है। कौन स्थित होती है? श्वास नली, ट्रैकिया, ठीक है। श्वास नली की बात, बात की जाए तो श्वास नली वक्ष गुहा में, श्वास नली वक्ष गुहा में पांचवी वक्ष कशेरुका, पांचवी वक्ष कशेरुका पर जाकर दो भागों में डिवाइड हो जाती है। कितने भागों में? दो भागों में बढ़ जाती है, जिसे प्राथमिक श्वसनिया कहते हैं, जिसे प्राथमिक श्वसनिया कहा जाता है, ठीक है। जो प्राथमिक श्वसनिया है वो Lungs में यहाँ पर डिवाइड हो गई, ये प्राथमिक श्वसनिया बोला जाता है। ये प्राथमिक श्वसनिया Lungs में डाली जाती है, Lungs में प्रवेश कर जाती है। जहां से Lungs में प्रवेश करती है प्राथमिक श्वसनिया, उस स्थान को नाभिक या हीलस कहा जाता है, नाभिक या हीलस कहा जाता है, ठीक है। उसके बाद करते हैं श्वास नली में और श्वसनी, श्वास नली और श्वसनी में ये सी आकार के छल्ले पाए जाते हैं। 16 से 20 कितने होते हैं? 16 से 20 सी आकार के छल्ले पाए जाते हैं। ये छल्ले होते हैं वो हाइलिन कार्टिलेज, हाइलिन उपास्थि से निर्मित होते हैं, ठीक है। ऐसे सी आकार के छल्ले पाए जाते हैं जो अंदर की ओर, कशेरुक दंड की ओर यानी पृष्ठ सतह की ओर, कौन सतह की ओर? पृष्ठ सतह की ओर अपूर्ण होते हैं। अधर सतह में तो पूर्ण होते हैं लेकिन पृष्ठ सतह में अपूर्ण होते हैं ये सी आकार के छल्ले। जो सी आकार के छल्ले जो पृष्ठ सतह की ओर अपूर्ण है, वहां पर कौन सी पेशियां पाई जाती हैं? इधर साइड में ट्रेकुलरिस, ट्रेकुलरिस पेशियां पाई जाती हैं। ये ट्रेकुलरिस पेशियां हैं, ये ट्रेकुलरिस पेशियां हैं जो श्वसन के समय यानी तीव्र श्वसन करते हैं, जोर जोर से श्वसन करते हैं, उस समय ट्रेकिया को फैलाती हैं, ट्रेकिया को विस्तार कर देती हैं, ट्रेकिया को फैला देती हैं, जिससे तीव्र श्वसन जोर जोर से श्वास हम ले सकें। ये कौन करती हैं? ये ट्रेकुलरिस पेशियां करती हैं। किसमें करती हैं? सी आकार के छलने में करती हैं। ठीक है, अब नेक्स्ट बात करते हैं हम वायुकोष्ठ एल्वियोलाई, वायुकोष्ठ एल्वियोलाई या कूपिका। कूपिका एल्वियोलाई को फुसफुस की इकाई, फुसफुस की इकाई भी कहा जाता है। ठीक है, जो श्वसनी थी किसमें प्रवेश करे? Lungs में प्रवेश करे। ये श्वसनी का आगे चलकर अनेक सारी नलिकाओं में विभाजित हो जाती है, अनेक सारी नलिकाओं में विभाजित हो जाती है, जिन्हें श्वसनिकाएं कहा जाता है। श्वसनिकाएं आगे चलकर और छोटी छोटी नलिकाओं में विभाजित होती है। ठीक है, ये छोटी छोटी नलिकाएं आगे चलकर वायुकोश का निर्माण करती हैं। जो वायुकोश का समूह होता है उसे ही वायुकोश या एल्वियोलाई कहा जाता है। ठीक है, वायुकोश में सांस की, वायुकोश में सांस की जो वायु हम ग्रहण करते हैं और रुधिर के बीच गैसीय विनिमय होता है। कौन सा विनिमय होता है? गैसों का आदान प्रदान होता है, गैसीय विनिमय होता है। तो गैसीय विनिमय Lungs में या फेफड़ों में कहाँ होता है? वायु कोष्ठक एल्वोलाई या कूपिकाओं में, कूपिकाओं में। ठीक है, कूपिकाओं में कौन सी सेल्स करती हैं? तो फेफड़ों में या Lungs की बात की जाए तो Lungs में न्यूमेटोसाइट, Lungs की बात की जाए तो Lungs में न्यूमेटोसाइट, न्यूमेटोसाइट कोशिका पाई जाती है। ठीक है, ये कोशिकाएं एल्वोलाई में गैसों का आदान प्रदान कार्य, कार्य करती हैं, गैसों का एक्सचेंज का कार्य करती हैं। परंतु पूछा जाए कि Lungs में मेनली कौन करता है? एल्वोलाई कूपिका ही करती है। कूपिका के अंदर कोशिका होती है, ये कौन सी? न्यूमेटोसाइट कोशिका। न्यूमेटोसाइट कोशिका की बात की जाए तो न्यूमेटोसाइट कोशिका से एक द्रव प्रभावित होता है, एक लेसिथिन फास्फो, यानी कुछ लेसिथिन फास्फोलिपिड स्रावित होता है, यानी फास्फोलिपिड लेसिथिन मात्रा, लेसिथिन कुछ मात्रा में स्रावित होता है, फास्फोलिपिड लेसिथिन कुछ मात्रा में स्रावित होता है। किससे? न्यूमेटोसाइट कोशिकाओं से, जो Lungs को चिपकने से रोकता है, Lungs को दबने से रोकता है। कौन रोकता है? न्यूमेटोसाइट कोशिकाओं, न्यूमेटोसाइट कोशिकाओं से जो कुछ मात्रा में लेसिथिन फास्फोलिपिड स्रावित होता है, वो एल्वोलाई की गुहाओं को, Lungs में जो एल्वोलाई है, कूपिकाएं, उनकी गुहाओं को, उनको चिपकने से रोकता है, उनको पिचकने से रोकता है। कौन रोकता है? न्यूमेटोसाइट द्वारा स्रावित द्रव। कौन सा द्रव? लेसिथिन, फास्फोलिपिड लेसिथिन। ठीक है, नेक्स्ट बात की जाए तो प्रत्येक फेफड़े में, एक फेफड़े की बात की जाए तो लगभग पंद्रह करोड़ वायु कोष्ठक एल्वोलाई या कूपिका उपस्थित होता है एक फेफड़े में। तो दोनों में कितने हो गए? तीस करोड़, या 300 मिलियन, 300 मिलियन क्या उपस्थित होता है? वायु कोष्ठ या एल्वोलाई या कूपिका उपस्थित होते हैं। किसमें? एक फेफड़े में। और फेफड़ों की अब बात करते हैं, ठीक है, नेक्स्ट बात करते हैं फेफड़ों के बारे में। फेफड़े, फेफड़े होते हैं वो एक जोड़ी होते हैं, यानी दो संख्या में दो, शंक्वाकार आकृति में कैसे होते हैं? शंक्वाकार होते हैं। जो फेफड़ों का शीर्ष है, फेफड़ों का जो आगे वाला हिस्सा है वो क्या कहलाता है? अपेक्स या शीर्ष कहलाता है, शीर्ष या अपेक्स कहलाता है। अग्रभाग, अग्रभाग शीर्ष या अपेक्स कहलाता है, जबकि निचले वाला हिस्सा यानी आधार या बेस कहलाता है। जो नीचे का हिस्सा होता है वो आधार या बेस कहलाता है, ठीक है। कौन सी ओर? डायफ्राम की ओर। डायफ्राम आपको यहाँ पर दे रखा है, डायफ्राम की ओर का वाला हिस्सा आधार या बेस कहलाता है। किसमें? फेफड़ों में। फेफड़ों की बात की जाए तो फेफड़े गुलाबी कोमल स्पंजी अंग होते हैं। फेफड़े गुलाबी कोमल स्पंजी अंग होते हैं जिसमें पेशियां अनुपस्थित होती हैं, यानी फेफड़ों में किसी भी प्रकार का कोई संकुचन नहीं होता। पेशियों का कार्य होता है संकुचन करना, परंतु फेफड़ों में किसी भी प्रकार की कोई पेशियां नहीं पाई जाती, इसलिए फेफड़ों में संकुचन अनुपस्थित होता है, ठीक है। अगर फेफड़े की बात की जाए तो दायां फेफड़ा, ये वाला फेफड़ा, दायां फेफड़ा बाएं फेफड़े की तुलना में, इस फेफड़े की तुलना में, लेफ्ट साइड वाले फेफड़े की तुलना में कुछ बड़ा, चौड़ा, किंतु लंबाई में छोटा होता है। कौन सा फेफड़ा? दायां फेफड़ा, ठीक है। मैंने आपको यहाँ ह्यूमन Lungs के बारे में दे रखा है। जो राइट लंग है इसमें कुछ ये डिवाइडेशन पाए जाते हैं, कुछ पार्ट पाए जाते हैं जिन्हें फिशर्स बोला जाता है। इसी कारण दोनों फेफड़े दो लॉब में बढ़ गया। तो राइट लॉब्स यानी दायां फेफड़ा है वो तीन पिंड पाए जाते हैं। राइट लॉब्स दाएं फेफड़े में तीन पिंड पाए जाते हैं, एक इधर पाई जाती है, ठीक है। कितने पाए जाते हैं? तीन पिंड पाए जाते हैं। आपको यहाँ पर मैंने ये मिटा दिया था, एक ये देख, एक ये देख, ये दो फिशर पाई जाती है। ये दो फिशर के कारण ये तीन पिंडों में, पहला, दूसरा और थ्री, थ्री लॉब्स में डिवाइड हो जाता है, थ्री पिंडों में बढ़ जाता है। कौन सा? राइट साइड वाला, राइट लंग। लेफ्ट लंग की बात की जाए तो लेफ्ट लंग में दो पिंड पाए जाते हैं, एंटीरियर पोस्टीरियर, ठीक है। राइट लंग्स का वेट की बात की जाए तो छह सौ पचास पच्चीस ग्राम होता है। राइट लंग्स में 625 ग्राम वजन होता है, जबकि लेफ्ट लंग में 575 ग्राम वजन होता है, ठीक है। लंग्स फेफड़ों के ऊपर एक आवरण पाया जाता है जिसे फुसफुस आवरण बोला जाता है। क्या बोला जाता है? फुसफुस आवरण या प्लूरल झिल्ली, फुसफुस आवरण या प्लूरल झिल्ली कहा जाता है लंग्स के ऊपर का जो आवरण को, ठीक है। लंग्स के ऊपर का जो आवरण होता है वो दोहरी झिल्ली से निर्मित होता है। जो बाहर की ओर झिल्ली होती है, जो बाहर की भित्ति होती है, उसे पैराइटल प्लूरा, पैराइटल प्लूरा कहा जाता है। जो आंतरिक झिल्ली है उसे विसरल प्लूरा कहा जाता है। इन दोनों झिल्लियों के मध्य एक गैप पाया जाता है, स्पेस पाया जाता है, जिसे प्लूरा गुहा, प्लूरल कैविटी, प्लूरल गुहा कहा जाता है, ठीक है। इस प्लूरल गुहा में द्रव की एक तरल की एक लिक्विड की पतली परत पाई जाती है, जिसे प्लूरल तरल, प्लूरल तरल, प्लूरल फ्लूइड कहा जाता है, ठीक है। ये प्लूरल तरल है, ये जो प्लूरल तरल है वो प्लूरल गुहा में पाया जाता है। इसका कार्य होता है, क्या कार्य होता है? इन फेफड़ों को घर्षण से बचाना। फेफड़े जब सिकुड़ते हैं, बढ़ते हैं, फैलते हैं, तो उस समय घर्षण से बचाना, फर्स्ट कार्य। सेकंड कार्य होता है भारी आघातों से रक्षा करना। ऐसे आपको धक्का लगा एकदम से, तो उससे फेफड़ों को, फेफड़े कोमल स्पंजी अंग है, इन फेफड़ों को सुरक्षा प्रदान करने का कार्य कौन करता है? ये प्लूरल फ्लूइड करता है, ये प्लूरल तरल करता है, ठीक है। थर्ड नंबर की बात की जाए तो फेफड़ों की दोनों झिल्लियों को चिपकने से रोकता है। फेफड़ों की दोनों झिल्लियों को चिपकने से रोकता है। कौन रोकता है? ये प्लूरल फ्लूइड, जो किसमें पाया जाता है? प्लूरल गुहा में पाया जाता है, प्लूरा गुहा में पाया जाता है, ठीक है। अब नेक्स्ट इस पे पॉइंट आ जाता है डायफ्राम। डायफ्राम एक पेशीय पट्टा होता है। डायफ्राम एक पेशीय, किससे निर्मित होता है? पेशियों से निर्मित संरचना है। और डायफ्राम की बात की जाए, डायफ्राम पेशियों से निर्मित संरचना है। कौन सी पेशियां होती है इसमें? अरीय पेशियां। कौन सी होती हैं? अरीय पेशियां। अरीय पेशियों से निर्मित एक संरचना है जिसमें पेशियों की व्यवस्था होती है परिधि से, परिधि से अंदर की ओर, ठीक है। परिधि से अंदर की ओर इसमें पेशियां पाई जाती हैं, अरीय पेशियां पाई जाती हैं। इन अरीय पेशियों का कार्य होता है डायफ्राम को सिकोड़ना, फैलाना। और अमूमन डायफ्राम को देखा जाए तो डायफ्राम की जो स्थिति होती है सामान्य अवस्था में, सामान्य अवस्था में यह गुम्बदाकार, डायफ्राम सामान्य अवस्था में गुम्बदाकार होता है, ठीक है। जो इस समय इसकी कंडीशन है, यानी रिलैक्स आराम कर रहा है, तो इसका कैसा होगा, इसकी शेप गुम्बदाकार होगी। पेशियां बता चुका हूं, तो पेशियों के मध्य एक सेंट्रल टेंडन ही पाया जाता है, इसके मध्य में एक सेंट्रल टेंडन होता है, ठीक है। उस सेंट्रल टेंडन से, उस सेंट्रल टेंडन से, उससे सेंट्रल टेंडन से, सेंट्रल टेंडन होता है, सेंट्रल टेंडन, इस सेंट्रल टेंडन से तीन संरचनाएं बाहर निकलती हैं। किसको? डायफ्राम को छेदती हैं, डायफ्राम को छेद कर देती हैं। कौन कौन सी संरचनाएं? एक तो है अग्र मासरा, अग्र मासरा, दूसरी है पश्चिम मासरा, ठीक है, तीसरी होती है ग्रासनाल। आमाशय से जुड़ती है तो ग्रासनाल भी इसको छेदती है। मैंने आपको पाचन, जब आपको पाचन तंत्र डाइजेस्टिव सिस्टम पढ़ाया था उस समय आपको बता दिया था ग्रासनाल डायफ्राम को छेदते हुए आमाशय में जाकर जुड़ती है। तो ग्रासनाल, पश्चिमाशिरा और अग्रमाशिरा ये तीनों सेंट्रल टेंडन को भेदते हुए इससे बाहर निकलती हैं। किससे बाहर निकलती हैं? डायफ्राम से बाहर निकलती हैं। डायफ्राम के बारे में हम बात कर चुके हैं।
ठीक है, नेक्स्ट वाले वीडियो में आपको श्वसन की क्रिया व गैसों का परिवहन कौन कौन से अंग सहायक होते हैं, गैसों का परिवहन कैसा होता है, उसके बारे में आपको नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा। दोस्तों मेरी वीडियो अगर आपको अच्छी लगती है तो लाइक कीजिए, साथ ही अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए, जिससे साइंस के इन तथ्यों का फायदा वो भी अपने एग्जामों के दौरान ले सकें, वो भी इन चीज़ों का फायदा उठा सकें। धन्यवाद।